लाडली बहना योचना बंध होनी को लेकर शिवशेना नेता संजेर राउत ने एक बयान दिया है जिस पर खुद प्रदेश के मुख्या सीम डॉक्टर मोहन यादव ने पलटवार किया है और कहा कि जब से हमने लाडली बहना योचना शुरू की है लगातार हर महिने नश्रित समय पर बहनों को पैसा देनी का काम किया गया है तो हमने हमारी 500 साल पूर की सामगरी विरांगना रानी दुर्गावती की जएंती के अफसर पर भी एक साथ पूरे प्रदेश की बहनों की खाते में पांच-पांच हजार की राशी डाली है तो कोई ऐसा महिना नहीं जा रहा है जिसमें यह राशी नहीं डाली गई हो आगे क्या कुछ कहा है उन्होंने सुन लीजे पताया गया कि अभी महराष्ट के सिवसना के प्रवक्ता ने कहा कि लाडली बेना के खाते में पैसे नहीं आ रहा है हमने योजना बंद कर दिये मैं आपके माद्यम से बताना चाहूंगा कि जरा संजे राउत मत्वदेश में आके देखो एक करोड 29 लाग बेनों के खाते में कैसे पैसे जा रहा है जिस प्रकार से हार के भैसे सिवसेना उद्धव की पार्टी के लोग जूट बात करके महराष्ट के चुनाओं में जनता को बर्गलाना चाहते हैं जनता बर्गलाएगी नहीं हमारी इस योजना के भरोसे से निश्यद रूप से महराष्ट में भी भाजबेक जरकार बनेगी